ऊर्जा अनेक प्रकार की होती है। ऊर्जा के अनेक रूप होते हैं, लेकिन मूलतः ऊर्जा के दो पहलू होते हैं। प्रथम स्थितिज ऊर्जा और दूसरी गतिज ऊर्जा है। किसी वस्तु में स्थित ऊर्जा जो चालना मिलने की प्रतीक्षा में रहती है, उसी ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। उदाहरण, बाँध के पानी में स्थितिज ऊर्जा होती है। दरवाजे खुलते ही पानी बहने लगा और इस प्रकार पानी गतिमान हो जाता है। पानी की गति दूसरे प्रकार की ऊर्जा है और यह गतिशील तथा गतिज ऊर्जा के नाम से पहचानी जाती है। इसी ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा भी कहते हैं। कैन का लुढ़कने वाला खिलौना। चलिए हम एक साधारण सा खिलौना बनाएँगे। हमें कार्ड शीट, पेंसिल, एक रबर बैंड और एक भारी नट की आवश्यकता होगी। यहाँ हम एक छिद्र बनाएँगे और उसमें पेंसिल डालेंगे। हम नट को एक रबर बैंड से जोड़ेंगे। अब हम कैन को धक्का देंगे, तब क्या होगा? दूसरे छोर पर जाकर रुककर वो वापस आएगा। क्या आप बता सकते हैं कि किस प्रकार की ऊर्जा का स्थानांतरण हुआ है? सभी प्रकार की स्थितिज अथवा संग्रहित ऊर्जा ऊंचाई पर निर्भर नहीं होती है। किसी पुशबैक मोटर, खिलौने स्प्रिंग या गुलेल का रबर, इसमें भी स्थितिज ऊर्जा रहती है। चूँकि स्थितिज ऊर्जा में गतिमान होने की अथवा गतिज ऊर्जा में रूपांतरित होने की क्षमता के कारण इसका उपयोग किया जा सकता है। इस गुलाब जामुन के खाते ही उसमें संग्रहित रासायनिक ऊर्जा आपको ऊर्जा देती है। जब आप माचिस की जलती हुई तीली से जब पटाख जलाते हो, तब उस पटाखे की रासायनिक ऊर्जा अन्य प्रकारों में बदल जाती है। विद्युत ऊर्जा बैटरी में संग्रहित की जा सकती है और जब बैटरी किसी मोटर तथा दिए से जोड़े जाने पर यह ऊर्जा इस्तेमाल की जा सकती है। विद्युत ऊर्जा गरजने वाले बादलों में भी होती है और जो चमकने वाली बिजली के रूप में देखी जा सकती है। जागतिक ऊर्जा समस्या सभी प्रकार के स्थितिज ऊर्जा पूर्ति में कमी के बारे में है। कोयला, तेल और वायु इसमें संग्रहित ऊर्जा जल्दी ही खत्म हो जाएगी। गतिज ऊर्जा के लिए मूलतः स्थितिज ऊर्जा आवश्यक है। जब यह स्थितिज ऊर्जा के स्रोत खत्म होंगे तब सब कुछ थम जाएगा।
क्या आप बता सकते हैं इन वीडियो में ऊर्जा का स्थानांतरण किस प्रकार किया गया है? एक, विद्युत ऊर्जा से प्रकाश ऊर्जा। दो, माचिस की उष्णता ऊर्जा और प्रकाश ऊर्जा। तीन, बजते हुए ड्रम से ध्वनि ऊर्जा। चार, ऊंचाई से आरंभ होने वाला और नीचे की ओर जाने वाला झूला। हम हमेशा ऊर्जा का जिस स्वरूप प्रयोग करते हैं, वो है बिजली या विद्युत। यह सहजता से प्रवाहित होने वाली और अन्य किसी भी रूप में रूपांतरित होने वाली ऊर्जा है। विद्युत केंद्र में तेल अथवा कोयले से विद्युत ऊर्जा यात्रा शुरू होती है। विद्युत निर्माण के लिए कोयला अथवा तेल जलाया जाता है। जब वो हमारे घरों तक पहुँचती है, तब इसकी मदद से हम बहुत कुछ कर सकते हैं। जैसे प्रकाश ऊर्जा से हम घर में दिए जला सकते हैं अथवा ध्वनि ऊर्जा का उपयोजन करके संगीत सुन सकते हैं। आप बैटरी में विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा के रूप में संग्रहित कर सकते हैं और फिर से चार्ज कर सकते हैं। यह वॉशिंग मशीन विद्युत ऊर्जा को गति में बदल देती है। फोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है और बाद में दूसरे छोर पर पुनः एक बार ध्वनि में रूपांतरित करता है। यह घूमने वाला साइकिल का चक्का जनित्र अर्थात जनरेटर घुमाता है और इससे विद्युत ऊर्जा निर्माण होती है। विश्व में अनेक लोग सूर्य से मिलने वाली तथा वायु और जल की ऊर्जा के इस्तेमाल का प्रयत्न कर रहे हैं। औष्णिक ऊर्जा केंद्र ऊर्जा निर्मित के लिए यूरेनियम का उपयोग करते हैं। न्यूक्लियर रिएक्टर अणुओं को इस प्रकार तोड़ते हैं कि उनमें बंद ऊर्जा बाहर आ जाती है। परमाणु विस्फोट तथा जौहरी धमाके में परमाणु की अंदरूनी अंतस्थ ऊर्जा मुक्त होती है। इसे केंद्रकीय विभाजन, नाभिकीय विखंडन कहते हैं। कुछ लोग इस प्रक्रिया के पक्ष में नहीं होते हैं क्योंकि इससे खतरनाक किरणोत्सारी कचरा तैयार होता है, जिस कारण जीवित प्राणी सजीव नष्ट हो सकते हैं। पृथ्वी के कवच के नीचे अर्थात पृथ्वी का गर्भ बहुत गर्म होता है, ऐसा माना जाता है। इसके ऊपर पिघली हुई चट्टानों का स्तर होता है। चट्टान से टपकता पानी गर्म होता है और भाप में रूपांतरित होता है। इस भाप का उपयोग जनित्र अर्थात जनरेटर चलाने के लिए और विद्युत निर्माण के लिए किया जा सकता है। इसे भूऔष्णिक ऊर्जा कहते हैं। हमें कम से कम ऊर्जा का उपयोग करना चाहिए। इसके लिए अनेक मार्ग हैं। हमें निजी वाहनों की जगह सार्वजनिक वाहनों का उपयोग करना जरूरी है। जरूरत ना हो तो बल्ब या अन्य उपकरणों को बंद रखते हुए हम दैनंदिन विद्युत उपयोजन कर सकते हैं। मोटर कार तथा स्कूटर की जगह साइकिल का उपयोग करना उचित है। हमें पास ही जाना है तो चल के जाना उचित रहेगा। सारांश। ऊर्जा के अनेक रूप हैं। मूलतः इसके दो पहलू होते हैं। पहला स्थितिज ऊर्जा और दूसरा गतिज ऊर्जा है। ऊर्जा यह हमारे अस्तित्व का गुरुमंत्र है। ऊर्जा के स्रोत मर्यादित हैं और वो नष्ट होने के मार्ग पर हैं। हमें इन संसाधनों का समझदारी से उपयोग करना आवश्यक है।